नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अटल भारत पर। मैं हूं आपके साथ मानसी त्यागी। रुक करते हैं इस वक्त की तमाम बड़ी खबरों पर। जिले के कवैया थाना इलाके में फायरिंग का मामला सामने आया है। यहां छठ घाट से पूजा करके लौट रहे पूरे परिवार पर एक युवक से गोली चला दी। युवक ने एक साथ कई बार ताबड़तोड़ फायरिंग की। अर्घ्य देकर लौट रहे परिवार पर अपराधियों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें दो सगे भाइयों की मौत हो गई। वहीं इस घटना में चार लोग घायल हो गए। चारों घायलों के गंभीर अवस्था में पीएमसीएच रेफर कर दिया गया है। घटना कवैया थाना अंतर्गत पंजाबी मोहल्ला की है। इलाके में दहशत का माहौल मचा हुआ है, तो वहीं गोलियों की तड़तड़ाहट सुनकर मौके पर अफरा तफरी का माहौल हो गया। इस घटना में दो लोगों की मौत हो गई है, तो वहीं घायलों को आनन फानन में पटना को रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि पूरा परिवार सुबह सुबह छठ पर अर्घ्य देकर वापस घर लौट रहा था। इसी दौरान रास्ते में एक युवक ने पूरे परिवार पर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। वहीं इस घटना में इलाके में सनसनी फैल गई है। छठ के दिन इस तरह की फायरिंग यह घटना लोगों में एक चर्चा का विषय बन गई है। दरअसल ये पूरा मामला बिहार के लखीसराय जिले का है। यहाँ कवैया थाना क्षेत्र के पंजाबी मोहल्ले में आपसी रंजिश के चलते इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया। इसी घटना में बताया जा रहा है कि छठ पूजा के चलते पूरा परिवार सुबह सुबह सूर्यदेव को अर्घ्य देकर घर वापस लौट रहा था। सभी लोग अभी थोड़ी ही दूर गए थे। इसी दौरान रास्ते में एक युवक ने पूरे परिवार पर फायरिंग कर दी। परिवार के लोग कुछ समय पाते इसमें पहले आरोपी ने कई राउंड फायरिंग कर दी। फायरिंग में कुल छह लोगों को गोली लगने की बात बताई जा रही है। गोली लगने से मौके पर ही दो सगे भाइयों की मौके पर मौत हो गई है। वहीं बाकी के चार लोग घायल बताए जा रहे हैं। घायलों को आनन फानन में पटना हॉस्पिटल रेफर कर दिया गया है। साथ ही बताया जा रहा है कि घायलों में दो मृतकों की पत्नियां थीं, जबकि एक उनकी बहन और एक उनका पिता है। सभी को अस्पताल ले जाया गया है। तो वहीं अब फायरिंग की इस घटना से पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवालिया निशान उठ सकते हैं और उंगलियां उठ सकती हैं। बता दें कि घटना को छठ पूजा से लौटते दौरान अंजाम दिया गया। छठ के दौरान पुलिस को अलर्ट मोड पर रखा जाता है। ऐसे में इस तरह से एक ही परिवार के छह लोगों पर फायरिंग कर देने से इस मामले के बाद पुलिस और प्रशासन क्या कर रहा था और पुलिस और प्रशासन की भी फजीहत हो रही है। तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए अटल भारत।